नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम excel का एक मज़ेदार फार्मूला देखने वाले हैं जो कि एक लॉजिकल फार्मूला है और वो फार्मूला है if. If formula Excel में एक लॉजिकल फार्मूला के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। If formula को एक्सप्लेन करने के लिए मुझे एक excel शीट चाहिए। तो देखिए ये एक excel शीट है जिसमें कुछ स्टूडेंट्स के मार्क्स दिए हुए हैं और इसी के बेस पे हमें रिजल्ट और ग्रेड निकालना है जिसमें हम if formula लगाने वाले हैं। बट रिजल्ट और ग्रेड निकालने के लिए हमें 3 कॉलम और बनाने हैं, टोटल, परसेंटेज और मिनिमम का, और इसी के बेस पे ही हम रिजल्ट जो है निकालने वाले हैं, रिजल्ट और ग्रेड if formula लगा के। तो आइए सबसे पहले हम टोटल निकालते हैं। टोटल निकालने के लिए क्या करना होगा, आपको फॉर्मूला लगाना होगा is equal to sum, is equal to sum bracket open, और जो भी मार्क्स के रेंज है वो सेलेक्ट करने होंगे। ये देखिए मैंने सेलेक्ट किया है एंड then bracket close. जैसे एंटर मारेंगे तो देखिए टोटल आ गया। टोटल आने के बाद क्या कीजिए, वहाँ पे क्लिक कीजिए और उसके राइट साइड बॉटम में जब ब्लैक प्लस आता है, देखिए ये ब्लैक प्लस आया तो उसे डबल क्लिक कीजिए, देखिए ऑटोमेटिक जो है टोटल मार्क्स सब स्टूडेंट्स के आ गए हैं। ऐसे ही परसेंटेज निकालना है तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे फॉर्मूला लिखना होगा is equal to, और जिस सेल को बेस मानकर आपको परसेंटेज निकालना है यानी कि टोटल पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद डिवाइड करना है, कितने सब्जेक्ट्स है, टोटल सिक्स सब्जेक्ट है, तो यहाँ पे 600 आप टाइप कीजिए। जैसे आप एंटर मारेंगे तो देखिए एक वैल्यू आ गया, लेकिन ये परसेंटेज में नहीं आया। मुझे परसेंटेज में करना है तो यहाँ पे क्लिक कीजिए। देखिए यहाँ पे एक परसेंटेज का सिंबल है, यहाँ पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने का देखिए ये परसेंटेज में आ गया है। अब इसे डेसिमल 2 डेसिमल तक करना है तो यहाँ पे देखिए इंक्रीज कर सकते हैं आप 2 डेसिमल तक। ये हो जाने के बाद आप फिर से वही चीज़ अगर बाकी स्टूडेंट्स के लिए चाहिए तो यहाँ पे कोने पे जाइए, ब्लैक प्लस आएगा, उसे डबल क्लिक कीजिए, देखिए ये आ गया है। इसे मिनिमम मार्क्स निकालना है तो कैसे करेंगे, is equal to हम टाइप करेंगे MIN mean, bracket open करेंगे और सारे सब्जेक्ट्स के मार्क्स जो है वो सेलेक्ट कीजिए। सेलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट क्लोज कीजिए, then enter. Enter मारने के बाद फिर वही अगर सब स्टूडेंट के लिए चाहिए तो आप क्या कीजिए, कोने पे जाइए और ये जो ब्लैक प्लस आएगा वहाँ पे डबल क्लिक कीजिए। अब हम if formula लगाने वाले हैं रिजल्ट और ग्रेड कॉलम में। सबसे पहले हम रिजल्ट वाले कॉलम में हम if formula लगाएंगे। रिजल्ट में क्या आना चाहिए, पास या फेल, यानी कि ऑटोमेटिक excel फाइंड आउट करेगा कि भाई ये स्टूडेंट पास है कि फेल। बट उसके लिए हमें एक लॉजिक यहाँ पे excel को बताना होगा। क्या बताना होगा कि अगर उसका मिनिमम मार्क्स 35 से कम आया है तो वो स्टूडेंट जो है वो फेल होना चाहिए, लेकिन अगर 35 या 35 से ज़्यादा आ गया तो वो स्टूडेंट क्या होना चाहिए, पास होना चाहिए। तो आइए if formula हम लगाते हैं रिजल्ट कॉलम में। तो कैसे लगाएंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और टाइप करेंगे is equal to if bracket open. जैसे ही ब्रैकेट ओपन किया तो लॉजिक पूछेगा, तो लॉजिक के लिए जो आपका मिनिमम वाला सेल है वहाँ पे क्लिक कीजिए। लॉजिक कैसा होगा, ग्रेटर देन और इक्वल टू 35। 35 लिखने के बाद आप कॉमा दीजिए। कॉमा देने के बाद अगर ये लॉजिक सही रहा तो मैसेज क्या आना चाहिए आपका, पास। तो मैसेज के लिए आपको इन्वर्टेड कॉमा ओपन करना होगा और यहाँ पे आपको पास लिखना होगा। पास लिखने के बाद इन्वर्टेड कॉमा क्लोज कीजिए। क्लोज करने के बाद अगर समझो ये जो लॉजिक है वो सही नहीं आया तो दूसरा मैसेज क्या आना चाहिए, फेल। तो उसके लिए यहाँ पे कॉमा देना होगा और इन्वर्टेड कॉमा के अंदर आपको लिखना होगा फेल, इन्वर्टेड कॉमा क्लोज करना होगा एंड then bracket close करना होगा। जैसे आप एंटर मारेंगे तो देखिए ये स्टूडेंट जो है कौन है, ये मनोज कुमार, ये पास हो गया है। अब यहाँ पे राइट साइड बॉटम में डबल क्लिक कीजिए। देखिए यहाँ पे ये देखो ये दो स्टूडेंट फेल हुए हैं, यानी इनका नाम क्या है, विजय चौहान और गीता पाल। और यहाँ पे और भी दो स्टूडेंट फेल हुए हैं, एक का नाम है महेश पटेल और एक दूसरे का नाम है अमन गुप्ता। ये लोग फेल हो चुके हैं। ऑटोमेटिक excel ने फाइंड आउट कर लिया है कि भाई कौन से स्टूडेंट पास है और कौन सा स्टूडेंट जो है फेल है। उसके लिए हमने लॉजिक लगाया था। क्या लॉजिक लगाया था कि अगर मिनिमम मार्क्स किसी भी सब्जेक्ट्स में 35 से ज़्यादा आता है तो वो पास है, नहीं आता यानी कम आता है 35 से तो वो क्या है, फेल है। इसी तरीके से हम ग्रेड निकालें तो ग्रेड के लिए हम फॉर्मूला क्या लगाने वाले हैं, if formula लगाने वाले हैं। तो आइए देखिए ग्रेड निकालने के लिए हम फॉर्मूला कैसे लगा सकते हैं। सबसे पहले ग्रेड वाले सेल पे क्लिक कीजिए, वहां पे टाइप कीजिए is equal to if bracket open, और ग्रेड के लिए जो बेस होगा सेल वो होगा आपका परसेंटेज वाला सेल। यही इसी सेल को बेस मानकर हम लॉजिक लगाएंगे कि भाई ए ग्रेड आया कि बी ग्रेड आया कि सी ग्रेड आया कि डी ग्रेड आया। तो परसेंटेज वाले सेल पे हमने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ग्रेटर देन और इक्वल टू हमने समझो 75% एक रखा है कि अगर 75% बराबर आया या उससे ज़्यादा आएगा तो ए ग्रेड आना चाहिए। तो 75% टाइप करने के बाद आपको कॉमा टाइप करना है और इन्वर्टेड कॉमा में आपको ए ग्रेड लिखना होगा। Then फिर से कॉमा देना है। कॉमा देने के बाद आपको बी ग्रेड के लिए भी लॉजिक लगाना है। तो सेम आप यही रिपीट कीजिए, यानी कि पहले आप इफ लिखिए, ब्रैकेट ओपन कीजिए, ओपन करने के बाद परसेंटेज वाले सेल पे क्लिक कीजिए, then वहाँ पे भी एक लॉजिक लगाइए ग्रेटर देन और इक्वल टू, सपोज मैंने इसको 60% ऐसे दिया है, then comma inverted comma में इसको हमने बी ग्रेड दिया है। बी ग्रेड देने के बाद अब वापस से कॉमा लगाइए और फिर से वही स्टेप दोहराइए इफ वाला, if bracket open, percentage वाले सेल पे क्लिक कीजिए, then greater than और इक्वल टू, सपोज सी ग्रेड देना है तो उसके लिए मैंने यहाँ पे 45% ऐसे दिया है। देने के बाद then comma, comma देने के बाद इसको हम इन्वर्टेड कॉमा में सी ग्रेड लिखेंगे, फिर से कॉमा। अब सपोज मुझे एक लास्ट का लॉजिक देना है डी ग्रेड। डी ग्रेड के लिए लास्ट वाले के लिए हमें if formula लगाने, इफ वापस से लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली इन्वर्टेड कॉमा में डी ग्रेड लिख सकते हैं, यानी कि ये फॉल्स वैल्यू है, बाकी की जो वैल्यू थी वो ट्रू वैल्यू थी। अब यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज करना होगा, कितनी बार क्लोज करना है, कितनी बार ओपन हुआ है उतनी बार क्लोज करना होगा, यानी कि 1 2 3, यानी 3 टाइम्स यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज करना होगा, 1 2 एंड 3। जैसे ही 3 टाइम ब्रैकेट क्लोज करेंगे, एंटर मारेंगे तो देखिए यहाँ पे बी ग्रेड जो है वो आ गया है। अब इसे भी ड्रैग करेंगे तो कोने पे जाएंगे और जैसे ही ब्लैक प्लस होगा उसे डबल कीजिए। देखिए यहाँ पे फॉर्मूला यानी if formula से ऑटोमेटिक ग्रेड निकल के आ गया है कि उस स्टूडेंट को कौन सा ग्रेड मिला है। जैसे कि एग्जांपल देखिए, ये तीनों जो स्टूडेंट है इनको बी ग्रेड मिला है। ये देखो, ये जो स्टूडेंट है इसको ए ग्रेड मिला है, इसको बी ग्रेड मिला है, इसको ए ग्रेड, ये C grade and then A grade. Automatic Excel में जो लॉजिक हमने लगाया था उसके बेस पे excel ने निकाल दिया है कि भाई किसको कितना ग्रेड मिलना चाहिए। तो इस तरह से हम if formula लगाकर देखिए, हमने if formula लगाया और रिजल्ट निकाला है कि भाई वो स्टूडेंट पास है कि फेल। और if formula लगाकर हमने ये भी निकाला कि वो स्टूडेंट, उस स्टूडेंट का ग्रेड क्या है, ए ग्रेड है, बी ग्रेड है, सी ग्रेड है कि डी ग्रेड है। तो इस तरीके से हम excel में if formula लगाकर एक लॉजिक जो होगा उसका ट्रू और फॉल्स वैल्यू निकाल सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उनको भी आपकी तरह excel में एक्सपर्ट बनने का मौका मिले। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।